हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। यहाँ पर आज लोग हम लोग बात करने वाले RRB ALP And TECHNICIAN के ऊपर। यहाँ पर हम लोग जानेंगे रिजल्ट के ऊपर, साथ में हम लोग बात करेंगे एग्जाम डेट के ऊपर, और साथ में हम लोग रखेंगे इस वीडियो में कट ऑफ के ऊपर क्या बदलाव होंगे, एग्जाम डेट क्या आगे बढ़ सकते हैं। आप सभी के कमेंट के आधार पर ही हम लोग इस वीडियो में बात करने वाले हैं, ठीक है। यहाँ पर कुछ भी न्यूज ऑफिशियल नहीं है, ये भी आप सभी लोग जान लें। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कट ऑफ के ऊपर। कट ऑफ में क्या बदलाव होगा? बिल्कुल भी आपको कट ऑफ में बदलाव नहीं होने जा रहे हैं। कट ऑफ जो पहले की तरह थे सभी आरआरबी के बोर्ड के, चाहे अजमेर हो, भोपाल हो, रांची हो, पटना हो, मुजफ्फरपुर हो, जो भी बोर्ड हो, कोलकाता हो, किसी भी बोर्ड का कट ऑफ में कोई बदलाव नहीं होंगे। पहले ही की तरह कट ऑफ सारे जगह सेम रहेंगे। यहाँ पर कुछ जैसे आपने आंसर की जो जारी किए गए कुछ दिन पहले बाईस नवंबर को, उस आंसर की में जो आपने देखा सेम चीज़ आंसर की में आपने जो चेक किया, जो रिजल्ट आया, आप बहुत सारे लोग पास हैं, फेल हैं, उसमें जो बताए गए उसी तरह उसी के अकॉर्डिंग रिजल्ट बनाए जाएंगे। उसमें कुछ लोग जो रिजल्ट बढ़ रहे हैं, जिनका रिजल्ट स्कोर बढ़े हैं, उनको रिजल्ट नए सिरे से ऐड किए जाएंगे। बस इतना ही किया जाएगा, ना कि आपको इसके लिए कट ऑफ कम किए जाएंगे, ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला है। जो भी है पहले ही तरह आरआरबी के बोर्ड में, सभी बोर्ड में जो कट ऑफ थे पहले ही की तरह यहाँ पर भी नए रिजल्ट में भी कट ऑफ सेम वही रहेगा। सेकेंड एग्जाम के ऊपर आप सभी के डाउट्स आ रहे हैं कि अभी तक रिजल्ट नहीं आया, तो रिजल्ट नहीं आया तो क्या एग्जाम डेट आगे जा सकते हैं, एग्जाम डेट आगे बढ़ाए जा सकते हैं। तो जहाँ तक एग्ज़ाम डेट के ऊपर बात की जाए तो एग्ज़ाम डेट बढ़ाने का संभावना बहुत कम है, एक परसेंट भी नहीं है, zero point zero one percent ही चांस है कि एग्ज़ाम डेट बढ़ाए जा सकते हैं। नहीं तो मैक्सिमम चांसेस जो है कि एग्ज़ाम डेट नहीं बढ़ाए जाएंगे। जो आपको 24 दिसंबर को है एग्ज़ाम, उसी डेट में एग्ज़ाम होगा स्टार्ट। 24 दिसंबर, 25 को छुट्टी है, 26 से 27 के छुट्टी शायद नहीं है, 26 27 28 के बीच में आपको 3 से 4 डेट में RRB ALP And TECHNICIAN का एग्जाम कंप्लीट हो जाएगा। तो अब आपके पास इतना तो क्लियर हो गया कि एग्जाम कब होगा। एग्जाम जो होगा 24 दिसंबर से स्टार्ट होगा। आपके पास 25-26 दिन अभी आपके पास एग्जैक्ट समय है। इस समय में जितना बेहतर प्रिपरेशन पर लगाते हैं वही बेहतर होगा, ना कि आप रिजल्ट का वेट करने में। रिजल्ट तो आपने आंसर की में चेक ही कर लिया है, वहाँ पर कोई बदलाव नहीं होगा, कोई भी फेल नहीं होने जा रहे हैं। कुछ नए रिजल्ट बढ़ेंगे ही, पर कोई भी फेल नहीं होने जा रहे हैं इस रिजल्ट में। जहाँ तक उम्मीद है, जहाँ तक संभावना, कोई भी फेल नहीं दिख रहे हैं, कोई बड़ा बदलाव देखने को नहीं मिलने जा रहा रिजल्ट में। जो पहले की तरफ माइनर चेंजेस होंगे, बेसिक बदलाव होंगे, कुछ ज़्यादा बदलाव आपको नहीं होगा रिजल्ट में।
सेकेंड चीज़ है रिजल्ट। रिजल्ट का बहुत गोलमाल है, सारे ब्लॉग्स अलग अलग कुछ बातें बता रहे हैं। सभी ब्लॉग्स द इंडियन एक्सप्रेस करके कुछ ब्लॉग्स हैं, उनका कहना है कि रिज़ल्ट 26 नवंबर को आएंगे, यानी आज आएंगे। और आज उनका कहना है कि रिज़ल्ट अब कल कहना था, कल ब्लॉग में उन्होंने लिखा था कि रिज़ल्ट जो अब आपका आएगा फर्स्ट वीक दिसंबर में आएंगे। फर्स्ट वीक दिसंबर का मतलब ये एक से लेकर सात के बीच में कभी भी रिज़ल्ट जारी होंगे, पर ऐसा कुछ भी नहीं है। आपका रिज़ल्ट जो आप किसी भी बोर्ड से बात करते, आरआरबी के बोर्ड के बात करते हैं, तो आपको एग्जैक्ट डेट नहीं बताया जाता है कि किस डेट में रिजल्ट जारी होंगे। किसी भी आरआरबी के बोर्ड से आप बात कर लें, कोशिश आप लगातार कोशिश करते हैं। आज यदि आज सोमवार थे, आज आपने ट्राई किया हो तो आपको पता ही होगा। मैंने ज़्यादा ट्राई नहीं किया था, दो तीन बोर्ड में ट्राई किया तो दो बोर्ड में लगे थे, तो किसी भी बोर्ड ने क्लियर नहीं बताएगा आपके रिजल्ट कब जारी होंगे। उनका कहना था कि अभी काम चल रहा है, बहुत जल्द रिजल्ट जारी हो जाएंगे, एग्जैक्ट डेट नहीं बताएंगे कि रिजल्ट कब जारी होगा। तो इसी मंथ में जो रिजल्ट के जारी होने की संभावनाएं हैं, इसी मंथ में संभावना है, नवंबर के महीने में ही रिजल्ट आपको जारी होगा, ना कि आपको दिसंबर के फर्स्ट वीक यानी सात दिसंबर से पहले ऐसा कुछ भी नहीं होने जा रहा है, क्योंकि रिजल्ट आपका एग्ज़ाम जो है चौबीस दिसंबर से ही स्टार्ट होने जा रहे हैं। तो चौबीस दिसंबर से एग्ज़ाम स्टार्ट होंगे, कम से कम वन मंथ पहले रिजल्ट आने चाहिए। तो नवंबर में ही रिजल्ट जो चांसेस है, रिजल्ट जो आपको आएंगे चौबीस सॉरी सत्ताईस को कल रिजल्ट आपको नहीं आने जा रहा, अट्ठाईस उनतीस तीस के बीच में कभी भी रिजल्ट आ जाएंगे आपको। अट्ठाईस उनतीस तीस नवंबर के बीच में कभी भी रिजल्ट आ जाएंगे। जैसे आज छब्बीस नवंबर आज के डेट बताया गया तो आज रिजल्ट नहीं जारी होने जा रहा है, पर इसी डेट में आपको नवंबर के महीने ख़त्म होने से पहले रिजल्ट उम्मीद है कि आपको जारी हो जाए। तो ये सारे आप सभी के कमेंट्स थे। इस कमेंट्स जितने लोगों के डाउट्स हैं सारे उम्मीद करता हूँ कि आप सभी के डाउट्स क्लियर हो गए। यदि कुछ भी प्रश्न आप पूछना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। यदि आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें, शेयर करें और बस इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।